खबरों में आगे बढ़ेंगे। वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman 1 फरवरी 2020 को अपना दूसरा बजट पेश करेंगी और इससे पहले आज दोपहर 12 बजे आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 पेश किया जाएगा। आपको बता दें कि बीते कुछ महीने देश की अर्थव्यवस्था के लिए बेहद खराब रहे, लिहाजा अर्थशास्त्री आर्थिक सर्वेक्षण को काफी अहम मान रहे हैं। तो आर्थिक सर्वेक्षण हर साल आम बजट से ठीक एक दिन पहले पेश किया जाता है। वित्त मंत्रालय इसे पेश करता है और ये मंत्रालय की तरफ से पेश की जाने वाली आधिकारिक रिपोर्ट होती है। बता दें कि इस रिपोर्ट में बताया जाता है कि साल भर देश के विकास की हालत कैसी रही। साथ ही सर्वेक्षण में देश की अर्थव्यवस्था, पूर्वानुमान और नीति चुनौतियों की विस्तृत जानकारी भी होती है। तो अब 1 फरवरी को बजट पेश होने जा रहा है, लेकिन उससे पहले आर्थिक सर्वेक्षण जो है वो यहाँ पर Nirmala Sitharaman रखेंगी सभी के सामने। तो सर्वेक्षण में अर्थव्यवस्था, पूर्वानुमान, तमाम चीजों को रखा जाएगा। तो 1 फरवरी को आम बजट पेश होने से पहले ये आर्थिक सर्वेक्षण जो है वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman पेश करने जा रही हैं। तो आप देख सकते हैं कितना यहाँ पर जितना जो है रखा है, वहां मौजूद लोगों को इससे अवगत कराया जाएगा। तो Budget 2020 से उम्मीदें चुनौतीपूर्ण होगा। Budget 2020 अर्थव्यवस्था की सुस्ती से निपटना बड़ी चुनौती इस बार सरकार के सामने। आज दोनों सदनों में आर्थिक सर्वे जो है वो पेश किया जाएगा। तो Budget 2020 से खासी उम्मीदें लोगों को। इस सर्वे में देश की वित्तीय हालत की जानकारी होती है। तो आर्थिक सर्वे को मुख्य आर्थिक सलाहकार की टीम तैयार करती है। तो सर्वे को आर्थिक सलाहकार की जो टीम है वो तैयार करती है। आर्थिक सर्वे को वित्त मंत्री की तरफ से सदन के पटल पर पेश किया जाएगा। दोनों सदनों में ये सदन के पटल पर रखा जाएगा। 1 फरवरी को वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman बजट पेश करेंगी। तो ये दूसरी बार ऐसा मौका होगा जब वो इस तरह से बजट पेश करेंगी। तो चुनौतीपूर्ण होगा Budget 2020। तो अर्थव्यवस्था की सुस्ती से निपटना बड़ी चुनौती सरकार के सामने, क्योंकि जिस तरह से पिछले कुछ महीने आर्थिक व्यवस्था के लिए काफी खराब रहे, उसके चलते बेहद चुनौती सरकार के सामने। तो आज दोनों ही सदनों में आर्थिक सर्वे पेश करेंगी Nirmala Sitharaman. और इसी बीच हमारे साथ हमारे संवाददाता अमित दुबे दिल्ली से लाइव जुड़ गए हैं, हम उनका रुख कर लेते हैं। अमित, कल आम बजट जो है पेश होने जा रहा है, लेकिन उससे पहले आज जो Nirmala Sitharaman आर्थिक सर्वे सभी के सामने रखनी जाएंगी।
जी बिल्कुल, देखिए बजट सत्र से पहले आर्थिक सर्वे की प्रक्रिया होती है, उसे केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज देश के हालात रखेंगे कि आ, आ, कि आखिर आर्थिक को लेके आर्थिक स्थिति देश की कैसी बनी हुई है और आगे क्या कुछ सरकार करना चाहती है, उसे लेके आज यहाँ पे एजेंडा होगा।
अमित, आप तक आवाज पहुंच पा रही है?
लेकिन सबसे बड़ी चीज, इससे पहले कि Nirmala Sitharaman आर्थिक सर्वे पेश करेंगे, उससे पहले राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद दोनों सदनों संसद के संयुक्त सत्र को यहाँ पे संबोधित करेंगे और सरकार की आगे की विकास कार्य और तमाम योजनाओं को सामने रखेंगे। लेकिन इस बीच विपक्ष की तरफ से एक नई खबर आ रही है कि विपक्ष जो है वो संसद परिसर के अंदर महात्मा गांधी की मूर्ति के सामने सीएए और एनपीआर को लेकर प्रदर्शन करेगा। कांग्रेस समेत कई दल जो हैं वो इस प्रदर्शन में शा, शामिल होंगे। तो जाहिर तौर पे दो चरणों में जो बजट सत्र रखा गया है, खासतौर पे 31 तारीख से लेकर और 3 तारीख तक, सरकार के लिए हालात अच्छे नहीं रहने वाले हैं, क्योंकि कांग्रेस समेत लगभग पूरा विपक्ष जो है वो खासतौर पे सीएए के मुद्दे पे एकजुट नजर आ रहा है। तो जाहिर तौर पे सरकार को बड़े संघर्ष का सामना यहाँ करना पड़ेगा। जी
बिल्कुल, बहुत चुनौतियाँ जो है वो सरकार की तरफ से जो है रहने वाली है सरकार के सामने, लेकिन उससे पहले जिस तरह से दोनों सदनों में आर्थिक सर्वे यहाँ पर रखेंगी Nirmala Sitharaman, तो वो भी कहीं ना कहीं सरकार के सामने चुनौती होगी, जैसे कि आप बता भी रहे हैं। तो जैसे सीएए और एनआरसी का मुद्दा लगातार देश में गरमाया हुआ है, अब तक सड़कों पर इसको देखा जा रहा था, लेकिन अब माना जा रहा है कि आज भी दोनों सदनों में ये तमाम चीजें देखने को मिल सकती है विपक्ष की तरफ से।
जी बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ी चीज आर्थिक सर्वे जहां पे आ रहा है, तो आर्थिक अगर हम इकोनॉमिक की बात करें तो मंदी का दौर चल रहा है, कई लोग जो है वो अपनी नौकरियां गंवा चुके हैं, सरकार जो है सरकार के पास उस तरह से पैसे दिखाई नहीं दे रहे हैं, जीएसटी कलेक्शन भी कम दिख रहा है, डायरेक्ट टैक्स जो है वो भी सरकार अपने लक्ष्य को हासिल नहीं कर पा रही है, एनपीए जो बैंकों का है वो लगातार बढ़ रहा है। तो अगर हम आर्थिक की बात करें तो इकोनॉमिक सर्वे में भी कहीं ना कहीं सरकार को विपक्ष को जवाब देना होगा। विपक्ष इस बात को भी लगातार उठा रहा है। लेकिन खास बात ये, केंद्रीय वित्त मंत्री जब आर्थिक सर्वे सामने रखेंगी तो क्या कुछ तथ्य लेके विपक्ष के और जनता के सामने आती है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन चूंकि जिस तरह से सीएए को लेके जो बिल पास किया और उसे लेके पूरे देश भर में जगह जगह प्रदर्शन, सारी पार्टियों के नेता जो है कहीं ना कहीं उसे लेके प्रदर्शन कर रहे हैं कि किस तरह सीएए को वापस लिया जाए और किस तरह से संविधान के मूल ढांचे को छेड़ने वाला कानून। तो जाहिर तौर पे अब जो है सरकार हर मोर्चे पे कहीं ना कहीं घिरी दिखाई दे रही है। हालांकि लोकसभा में सरकार के पास पूर्ण बहुमत जरूर है, लेकिन ऐसे में अगर अहम बिल पास करवाने तो राज्यसभा में खासतौर पर अन्य जो दल है उन्हें भी कॉन्फिडेंस में लेना होगा। चाहे ट्रिपल तलाक की बात करें या अन्य बिलों की बात करें, सीएए की बात करें, कई ऐसे दल थे जो सरकार में ना रहते हुए भी उन लोगों ने सरकार का साथ दिया और यही वजह थी कि सरकार इस तरह के बिल पास कराने में कामयाब हुई। तो सरकार के सामने हालाँकि ये चुनौती जो है वो आगे आने वाले दिनों में, फिलहाल बात जो है वो बजट सत्र हो रही है और आर्थिक सर्वे में Nirmala Sitharaman आज आर्थिक सर्वे को लेकर क्या कुछ रहती है देखना होगा। जी
और अमित, कहीं ना कहीं यहाँ पर चुनौती इसलिए भी रहेगी क्योंकि पिछले कुछ महीने अर्थव्यवस्था के लिए बेहद ही चुनौतीपूर्ण रहे, बेहद खराब यहाँ पर रहे हैं, तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये भी एक बड़ी चुनौती सरकार के सामने होगी।
जी बिल्कुल, देखिए कई विपक्ष के नेताओं से हमारी बात हुई है। खुद समाजवादी पार्टी के नेता रामगोपाल यादव ने कहा कि सरकार के पास पैसे हैं नहीं, सरकार जो है वो कहीं ना कहीं कंगाली के दौर से गुजर रही है और ऐसे में सरकार जो भी बजट लेके आएगी एक झूठ का पुलिंदा साबित होगा। तो जाहिर तौर पर इस तरह की प्रतिक्रियाएं जो है विपक्ष की तरफ से पहले ही देखने को मिली है, लेकिन आज सबसे बड़ी चीज पहली नजर जो है वो राष्ट्रपति के भाषण पे होगी, जो कि केंद्रीय सेंट्रल हॉल में संसद के दोनों सत्रों को संबोधित करेंगे, संयुक्त सत्र को संबोधित करेंगे। राष्ट्रपति आखिर अपने भाषण में सरकार के आगे का एजेंडा क्या कुछ रखते हैं। दूसरी बड़ी चीज की आखिरकार जिस तरह से टैक्स कलेक्शन में सरकार लगातार पिछड़ रही है, जाहिर तौर पे इससे विकास कार्य जो है वो प्रभावित होंगे। सरकार के जो आगे के मंसूबे हैं, जिन योजनाओं को लागू करना चाहती है वो सारी योजनाएं प्रभावित होंगी। इसे लेके वित्त मंत्री क्या कुछ रखती है ये भी देखने की बात होगी। तीसरी बड़ी चीज, जिस तरह से विपक्ष जो है यहाँ पे प्रदर्शन महात्मा गांधी की मूर्ति के सामने कर रहा है, उस पे भी हर एक की नजर होगी। और सबसे बड़ी चीज यहाँ पे जो देखने वाली है, क्योंकि 31 तारीख से और 3 तारीख तक संसद का बजट सत्र है, दो चरणों में बजट सत्र है, 4 तारीख यानी जब 4 को सेशन आएगा तो फिर क्वेश्चन आवर्स स्टार्ट होगा। और इस बार जो लोकसभा के हालात बता रहे हैं, राज्यसभा के हालात बता रहे हैं, सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो है वो गृह मंत्रालय से होंगे। यानी।